Hey guys, this is Himanshu and welcome back to the channel. So guys, आज की जो स्टोरी है वो है Chandratal lake की, और ये जो स्टोरी है ना वो काफ़ी सारा रोमांच और एक्सपीरियंसेस से भरी हुई है। तो अगर आप लोगों को पसंद आएगी तो वीडियो को LIKE करना ना भूलें। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें। सो, ये स्टोरी जो स्टार्ट होती है वो उस रात से स्टार्ट होती है जब मेरा एक फ्रेंड है मनोज, जो हाल ट्रैकिंग वगैरह काफ़ी करता रहता है, उसे हम प्यार से माइक बोलते हैं। तो माइक का फ़ोन आया रात को मुझे कि भाई मैं ट्रिप प्लान कर रहा हूँ, चलेगा क्या? सो, उस टाइम पे मैं ज़्यादातर अपनी बाइक पे ट्रैवल करता था, राइडिंग वगैरह करता था, ना कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट वगैरह यूज़ करना। सो, उसने बोला कि भाई मैं जा रहा हूँ Chandratal lake. तो मैंने बोला यार कि जगह तो काफ़ी सुनी हुई है और अच्छी है और मैंने videos भी देखी हुई हैं। तो मैंने कहा भाई बता क्या सीन है फिर। तो उसने बोला कि भाई ऐसे ऐसे जाना है और एक ट्रैक है वहाँ पे बारह किलोमीटर तेरह किलोमीटर का, I think चौदह किलोमीटर के आसपास का, तो वो करना पड़ेगा। तो मैंने बोला यार ये तो बहुत ज़्यादा है, इतना कैसे चल पाएगा आदमी। तो मेरे से बोलता भाई तू पहाड़ी होके ऐसी बात कर रहा है यार। मैंने बोला बात तो सही है भाई, पहाड़ी होके अगर चौदह किलोमीटर या बारह किलोमीटर भी नहीं चल पाए तो क्या फ़ायदा। तो उस टाइम पे जो जो उसमें मैंने हाँ बोल दी। फिर उसके बाद मैंने थोड़ा बहुत रिसर्च करी कि भाई क्या ट्रैक है, क्या है क्या नहीं है। तो हमारा जो प्लान बन रहा था वो बन रहा था मई का। तो मैंने जो इंटरनेट पे पढ़ा कि यार मई में थोड़ा सा वहाँ पे प्रॉब्लम रहती है because road block हो जाती है बर्फ़ के कारण, और और इनफैक्ट वो लेक भी जो है वो फ्रोज़न रहती है उस टाइम पे, और वेंडर्स वगैरह वहाँ पे होते नहीं हैं उस टाइम पे, कैंपिंग वगैरह व्यवस्था वहाँ पर नहीं रहती है। तो फिर मैंने मेरे कुछ दोस्त थे राइडर्स जो ऑलरेडी वहाँ पे गए हुए थे बाइक से अपनी, तो मैंने सोचा उनसे कुछ पूछा जाए। तो मैंने उनसे बातचीत करी और उन्हें उन्होंने बताया मुझे कि यार कोई दिक्कत नहीं है, आ, पूरी रोड जाती है बढ़िया, थोड़ी सी ऑफ रोडिंग है वहाँ पे अगर तुम अपनी गाड़ी से जा रहे हो। मैंने कहा हम तो प्राइवेट गाड़ी से नहीं, अपने ट्रांसपोर्ट पब्लिक ट्रांसपोर्ट से जा रहे हैं। तो उन्होंने बोला ठीक है, वो बस तो वगैरह जाती है, अगर ट्रैक भी कर रहे हो तो ट्रैक भी वो आप रोड बाई रोड जाओगे तो कोई दिक्कत नहीं है। और मतलब तो मैं एक तरीके से पॉजिटिव वाइब्स आई मुझे कि ठीक है चलो कोई खोने खाने का सीन नहीं है, तो रोड जा रही है तो that is fine. और उसके बाद फिर मैंने अगले दिन मनोज को कन्फर्मेशन के लिए कॉल करी कि भाई जा तो रहे हैं लेकिन रहने का सीन क्या है वहाँ पे। मैंने पढ़ा था कि यार वहाँ पे तो कोई है होगा ही नहीं इस टाइम पे, रोड भी ब्लॉक मिल सकती है। तो उसने बोला भाई मैं अपना टेंट लेके चल रहा हूँ और पूरा सामान लेके चलेंगे यहाँ से अपना किचन का, और मैगी के पैकेट और चॉकलेट बिस्कुट वगैरह आप साथ में रख लेंगे। मैंने सोचा यार कि यार ये थोड़ा सा रिस्की तो लग रहा है बट एडवेंचरस है। बस भाई फिर वहाँ पे क्या था कि हमने बोला ठीक है चलो चलते हैं, और हमें क्या पता था कि आगे हमारे साथ क्या होने वाला है। <laughs> सो हम लोगों ने एक एक डेट फिक्स करी और फिर हम लोग मिले उस दिन तकरीबन सुबह का सात बज रहा था। हम लोग I S B T bus stand पे मिले और हमें बस पकड़नी थी मनाली जाने वाली, जो कि आठ बजे करीब वहाँ से चलती है। बस फिर वहाँ पे मिले हम, काफ़ी बातचीत करी क्योंकि काफ़ी दिनों बाद मिले थे, और इनफैक्ट हमने ब्रेकफास्ट भी वहीं बस स्टैंड पे किया था। तो बस फिर हम आठ बजे वहाँ से निकल गए मनाली के लिए। तो हालांकि थोड़ी सी मेरी एक्सपेक्टेशन ये थी कि यार बस में थोड़ी नींद आ जाए, आराम से सोऊंगा तो मनाली पहुंच के थोड़ा सा वहाँ पे भी एक रूम रेंट पे लेके थोड़ा सा एक आध घंटा रेस्ट मार के अपना आराम से बाटल के लिए बस पकड़ लेंगे। अब जो बाटल के लिए बस पकड़नी थी उसका भी एक था फंडा कि भाई वो दो बसें चलती है बाटल के लिए वहाँ से, हमने जो पता किया था। एक चलती है सुबह अर्ली मॉर्निंग पाँच बजे करीब, और जो दूसरी चलती है वो करीबन दिन में चलती है तीन चार बजे के आसपास। तो हमें पकड़नी थी सुबह वाली because हमें टाइम वेस्ट नहीं करना था। बस भाई फिर निकल गए, आठ बजे करीब बस निकली और पहली चीज़ जो हमारे साथ हुई कि इतना ज़्यादा जाम मिला हमें कि हम पहुँचते पहुँचते हमें वहाँ तकरीबन सुबह के तीन बज गए। पूरे के पूरे लगभग उन्नीस घंटे लगे हमें वहाँ पहुँचने में। ठीक है, वो तो हम थोड़े से लकी निकले बिकॉज़ तीन बजे भाई कुछ नहीं खुला था वहाँ, सब कुछ बंद। वो तो बस स्टैंड पे एक कोई ठेला सा मिल गया हमें जहाँ पे ऑमलेट वगैरह मिल रहा था। तो बस फिर ऑमलेट वगैरह खाया, चाय वाय पी के गुजारा किया और थोड़ा सा हमने फिर सोचा कि थोड़ा होटल देख लेते हैं बिकॉज़ अभी तीन दो घंटे भी अगर हमें थोड़ा सा रेस्ट मिल जाए, नहा धो ले बिकॉज़ इतना लंबा जर्नी करके हम पहुँचे थे वहाँ तक। बस थोड़ा ढूंढ रहे थे तो एक बंदा मिल गया, उसने हमें होटल प्रोवाइड कर दिया, एक रूम दे दिया कुछ घंटों के लिए। तो हमने वहाँ पे गर्म पानी से नहाया और एकदम बॉडी फ्रेश हो गई। बस फिर भाई क्या था कि एकदम सेट हो गया दिमाग कि अब तो पहुँचना है बाटल, अब वहाँ से चलना है Chandratal Trek के लिए। बस फिर उसके बाद हमने नहा धो के जैसे ही निकले तो हमारी बस थी सुबह पाँच बजे की, हम पहुँचे बस स्टैंड वहाँ। तो भाई हम पहुँच गए बस स्टैंड तकरीबन पाँच बजे के करीब और वेट कर रहे हैं बस का। तो पाँच से साढ़े पाँच हो गए। तो पहले तो आप इमेजिन करो कि हम लोग उतना ट्रैवल करके आए हैं और उतने उन्नीस घंटे बस में जर्नी करने के बाद वो भी रोडवेज वाली बस में आधा घंटा हम वहाँ खड़े हैं बस स्टैंड में, कोई बस ही नहीं आई। तो फिर हमने क्या करा अंदर जाके पता किया वहाँ पे जो बस स्टैंड होता है पूछताछ केंद्र, तो उन्होंने बताया कि भाई थोड़ी बस थोड़ी चल रही है डीले तो थोड़ा वेट कर लो अभी आ जाएगी। तो समहाउ वेट करते करते बस जो आई वो आई सात साढ़े सात बजे के करीब, समझ रहे हो, पाँच बजे से हम वहाँ खड़े हैं। चलो ठीक है, फाइनली बस आई तो एक मुस्कान चेहरे पे आई कि भाई ठीक है फाइनली बस आ गई, अब चलो निकलते हैं यहाँ से। और हमारे साथ इनफैक्ट काफ़ी लोग थे वहाँ पे, मतलब ऐसा नहीं कि हम ही बाटल जाने वाले थे, काफ़ी लोग थे, गाँव के भी थे और काफ़ी लोग ट्रैवलर भी थे और काफ़ी सारे लोग थे जो बाटल के लिए खड़े थे हमारे साथ उस बस में चढ़ने के लिए। तो बस आई और कंडक्टर निकला बाहर, हम चढ़े बस में, तो देखा भैया बस की सीटें तो पूरी पैक हैं, एक आध सीटें बची हुई थी, तो कंडक्टर ने बोला ये पहले से बुक है, क्योंकि वो बस जो थी ऑनलाइन बुक थी। ले भाई इसी की कमी थी बस, समझ लो। <laughs> तो बस फिर क्या था, दोनों के फेसेस पे निराशा देखने को मिल रही थी। तो हमने कंडक्टर से पूछा, हालांकि हमें पता था कि यार वहाँ पे से टैक्सीज भी चलती हैं बाटल के लिए और तो हम टैक्सी में भी जा सकते हैं, बट जो टैक्सी थी वो थोड़ा लेट चलती है और हम ऑलरेडी लेट चल रहे थे और सात बज गया था और टैक्सी थोड़ी एक्सपेंसिव भी होती है एज़ कंपेयर टू बस। और कुछ लोग थे हमारे साथ और हम भी थे, तो सबने बोला कंडक्टर को कि यार भाई हम खड़े खड़े आ जाएंगे, मतलब हमने नहीं बोला, वो इतनी वो पीछे से लोग बोल रहे थे कि भाई हम खड़े खड़े चल लेंगे, बस हमें आप अंदर आने दो। तो उन्होंने बोला ठीक है, तुम्हें अगर खड़े खड़े जा सकते हो तो आ जाओ। तो भैया वो घुस गए, तो जो जो उसमें हम भी घुस गए। तो बस ठीक है, हमने बोला चलो जैसे तैसे करके बाटल तो पहुँचे। तो बस हम बस में चढ़ गए और खड़े खड़े जा रहे हैं और कभी नींद आ रही है तो खड़े खड़े झपकियाँ ले रहे हैं। तो वो काफ़ी एक, एक था कि मतलब एक मतलब एक होता है ना कि जैसे कुछ बहुत करने की तमन्ना होती है तो जो रास्ते में आ रहा होता है चलो ठीक है सह लिया, कोई नहीं, चलते रहने दो चलते रहने दो, बट वहाँ पहुँचना है। तो वही चीज़ चल रही थी, वही चीज़ हमें खींचे ले जा रही थी और वही एक मोटिवेशनल फैक्टर था कि Chandratal lake पहुँचना है, बिकॉज उसकी जो ब्यूटी है वो डिज़र्व करती है इस हार्डनेस को। धीरे धीरे जैसे समय बीतता गया, आपको पता ही है मनाली के पहाड़ कितने खतरनाक हैं, तो खड़े से मैं धीरे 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 करके अपना बस के फ्लोर पे बैठ गया।
बस से बर्फ़ फ्लोर पे बैठा बैठा तो झपकियाँ लग रही हैं, उसके बाद ठीक है, उसके बाद झपकियाँ लगने के बाद आपको पता ही वहाँ पे जाम का सीन क्या रहता है। फाइनली हम रोहतांग पास के पास पहुँचे। रोहतांग पास के पास इतना जाम था, मतलब समझो कि मैं सो गया एक बार के लिए, और जब दोबारा मेरी आँख खुली तो फिर भी मैं जाम में ही बैठा था। तकरीबन मैं आधे घंटे के लिए सोया हूँ वहाँ पे, तो समझ लो मतलब बहुत बुरा हाल था। बड़ी मुश्किल कैसे कैसे कर, कैसे भी करके हम लोग रोहतांग पास हमने क्रॉस कर लिया। और बस वाले ने रोहतांग पास का जो मेन पॉइंट है वहाँ से क्रॉस करते जो मोड़ है ना वहाँ पे रोका पाँच दस मिनट। तो हम लोग बाहर निकले, अपना फ्रेश व्रेश हुए, हमने भी थोड़ी फ़ोटो वोटो खींची, अपना माहौल बन गया। दोबारा हम मोटिवेटेड हो गए और बॉडी भी थोड़ी रिफ्रेश हो गई बिकॉज एक आध झपकियाँ लग गई थी। पर हमें नहीं पता था कि आगे हमारे साथ क्या होने वाला है, कितना बड़ा एडवेंचर हमारा वेट कर रहा है बाटल पे, वो हमें नहीं पता था।